हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू स्पोर्ट सक्सेस आज हम फानेंशल सिक्रेसी इंडेक्स को एनलाईज करेंगे इस इंडेक्स को अभी डिसेंटी रिलीस किया गया है चलिए हम देखते हैं कौन सी कंटी ने कैसा परफॉर्म किया है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इस इंडेक्स को रिलीस कौन करता है इस इंडेक्स को टेक्स जस्टिस नेटवर्क रिलीस करता है केमन आइलेंड टॉप पुजीशन पर है जो की बेस्ट इंडिस या केरिवियन आइलेंड का पार्ट है और North America continent में include किया जाता है Second position पर United State है और Third position पर Switzerland है Financial Secrecy या बित्तिय गोपनिता होती क्या है Friends Financial Secrecy Act तब हो जाता है अगर कोई Financial Information है और Law Books में ऐसा लिखा गया है कि उसको share करना चाहिए Tax Authority के साथ Police Services के साथ या Legitimate Authority के साथ अगर ऐसा ना किया जाए तो वो Financial Secrecy का Act हो जाता है Financial Secrecy डिफरेंट होती है Legitimate Confidentiality से Friends Bank की नजर ये से देखें तो वो Legitimate Confidentiality के अंदर आता है अगर Bank किसी भी Individual की Bank Details को share ना करे तो वो Legitimate होता है लेकिन अगर Financial Information जो की Law Books में लखा है कि share करी जाने चाहिए Tax Authority से अगर वो ना की जाए तो वो Financial Secrecy का Act हो जाता है इसी को ध्यान में रखते हुए इस Index को बनाया गया है और Cayman Island ऐसी Top Countries है जो Financial Secrecy पर Top में आती है Cayman Island के आप Location देख सकते हैं Friends North America continent का Part है और Caribbean Sea के जस्ट उपर है Gulf of Mexico के पास भी है Atlantic Sea और Pacific Ocean को भी आप देख सकते हैं Caribbean Sea North में situated है South America continent के Financial Secrecy Index होता क्या है Financial Secrecy Index से हमको यह पता चलता है कि Global Arena में Financial Secrecy कितनी है Tax Events कौन कौन से है Illicit Financial Flows कहां पर किये जाते है Tax Events का मतलब होता है Friends जहां पर Tax की Rate बहुत कम होती है या Zero होती है तो ऐसे Tax Events में जो Belly Individuals होते हैं अपने Money को Illegal तरीके से Root करते हैं जिसको हम Capital Flight भी बोलते हैं तो इसी Index में इन सब चीजों को Goss किया जाता है या Measure किया जाता है अगर Index की हम बात करें तो Zero से 100 इसको दिये जाते हैं Counties को Zero का मतलब होता है Financial Secrecy और 100 का मतलब होता है Full Financial Secrecy तो यह Rank करता है Counties को कि उनके जो भी Legal और Financial System है वो किस तरह से Allow करता है Belly Individuals को या Criminal को कि अपनी Money है उसको Hide करे या जो Black Money है उसको White Money में Convert करके Root कर दे Tax Savings में तो ऐसी कौन-कौन सी Counties है या ऐसी Counties का कितना Beak Legal और Financial System है इस Index से हम पता कर सकते हैं इस Index ही अगर बात करें तो है दो चीजों के Combination से बना हुआ है सबसे पहले तो Counties का Secrecy Score इसमें देखा जाता है गूप नित्या Score कितना है कंटी का Second है कि जो भी कंटी है उसका Global Market में Share क्या है उसके आधार पर Betis दिया जाता है तो Financial Secrecy Index के बार में हमने जाना आप देख लीजे Top 10 Counties जो है पहला Cayman Island है Second United States है Third Switzerland है Fourth Hongkong है अगर हम Score देखें तो Cayman Island 76 Score है और FDI की अगर बात करें तो इसमें नियरली 32,660 करोड रूपीज FDI आई है 2000 और September 2019 के बीच में Second Number पर United States है इसका Secrecy Score 63 है आप Top 3 Countries याद रख लीजे इंडिया Top 10 में नहीं आती है तो हमारा Analysis इस Topic का समापत होता है Friends Thank you Thank you very much for listening